आज से अपना टाइम बरबाद करना छोड़ दोगे, दोस्तों, इस दुनिया की सबसे कीमती चीज है, समय, समय हमें बिलकुल मुफ्त में मिलता है, और एक बार समय हाथ से निकलने के बाद हमें वापस दोबारा नहीं मिलता, और जो लोग इस समय का सदुपयोग नहीं करते, वे सिवाए पच्चतावे के और कुछ नहीं कर सकते हैं, जो लोग व्यर्थ के कामों में समय बरबाद कर देते हैं, समय उनके जीवन को अपने इच्छा अनुसार बदल देता है, इसलिए आप इन 24 घंटे, यानि 86400 सेकंड का ऐसे ही प्रयोग करें, जैसे एक गरीब मजद लोग अपना व्यक्त प्यार मोहबत में, मूवी, टीवी और स्मार्ट फोन और सोशल मीडिया, फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और घट सैप पर बरबाद कर देते हैं, ये सब चीजें गलत नहीं, लेकिन हद से ज्यादा इन सब में लगे रहना मूर्कता है, इन इनका इस्तेमाल सीमित रूप से करना चाहिए, क्योंकि ये सब ऐसे चोर हमारे कीमती वक्त को चुरा रहे हैं, इसलिए इन पर लगाम लगाना आवश्यक है, पर उस समय दुख की बात ये होगी, कि तब आप उसे खो चुके होंगे, और गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं 1. अपनी दिन चर्या पर नजर रखें कि आपका वक्त कहां बरबाद हो रहा है, 2. जितना हो सके प्यार मोहबबत से दूर रहें, क्योंकि आप माने या ना माने, दुनिया के लाखों लोग इसी वजह से अपने जीवन को बरबाद कर देते हैं, 3. कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खुद तो कुछ करते नहीं और दूसरों को भी फालतू की बातों से उलजहा कर उनका भी समय नश्ट करते हैं, इसलिए ऐसे गप्पू लोगों से दूर ही रहे, 4. आज का काम कल के लिए ना टाले, बहाने बाजी से बचे, 5. बहतर यही रहेगा कि सोने से पहले कल के का कामों का नोट बुक में लिए, 6. जरूरी कामों को अलग लिखें और गैर जरूरी कामों को अलग लिखें, 7. अपनी दिन्चर्या के हिसाब से समय का प्रबंद करें, जैसे 5 बजे जगरना, 6 से 7 बजे तक व्यायाम करना, ऐसे ही अपने दिन भर के कामों की टाइमिंग दोस्तों अगर वीडियो अच्छा खासा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें